आज मैं आपको बताऊंगा 10 ऐसी वजह जिसके कारण आपका रनिंग का परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज़ नहीं हो रहा है, ठीक है। चाहे आप आर्मी वाले हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट नेशनल कोई सा भी इवेंट करते हो, 10 बेसिक रूल जो आप नहीं फॉलो करते हो जिसके कारण आपका स्पीड, stamina, एंड्योरेंस नहीं बढ़ता है, ठीक है। आपका हाथ का पोजीशन सही नहीं होता, पैर का पोजीशन सही नहीं होता है, तो उसके पीछे 10 कारण होता है, बेसिक 10 कारण आपके लिए लेके आया हूँ, ठीक है। तो चलिए दोस्त वीडियो स्टार्ट करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Ankit Kumar Singh, 4 time Jharkhand state gold medalist and 1 time school national gold medalist. तो दोस्तों हम बात करते हैं पहला टॉपिक। पहला है कि आप वार्म अप से पहले हल्का स्ट्रेचिंग नहीं करते हैं, ठीक है। स्ट्रेचिंग करना है, स्ट्रेचिंग का वीडियो मैं कुछ दिन में डाल दूंगा। स्ट्रेचिंग में नॉर्मल जब आप शाम में वर्कआउट कर रहे हो, ठीक है, तो उस समय ज़्यादा स्ट्रेचिंग की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप जब सुबह अचानक से आ रहे हो वर्कआउट करने तो स्ट्रेचिंग बहुत ज़रूरी है, मसल्स को खोलना बहुत ज़रूरी है। तो पहला ये हो गया, स्ट्रेचिंग हम लोग नहीं करते हैं, ठीक है। दूसरा है कि प्रॉपर वार्म अप आप नहीं करते हैं। प्रॉपर वार्म अप आप कुछ वीडियो मैंने यूट्यूब पे देखा कि वो वार्म अप यहीं पे खड़े खड़े करवा रहे हैं। खड़े खड़े वार्म अप नहीं करना है, पहले तीन साढ़े तीन चार चक्कर दौड़ना है, उसके बाद वार्म अप की कुछ एक्सरसाइज करनी है, फिर ड्रिल्स करनी है, फिर जाके आपको वर्कआउट शुरू करनी है। ऐसे मैंने वार्म अप के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाया हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरा हो गया। तीसरा एक आदत है जिनका जो सक्सेस नहीं होते उनका ये आदत है कि वर्कआउट छोड़ने की आदत। उनको 10 रेपिटेशन बोला गया है या उनका वर्कआउट है 10, तो वो 6-7 मार के छोड़ देते हैं। ये सबसे बड़ा गलत चीज़ है। आपका रनिंग परफॉर्मेंस नहीं बढ़ रहा है तो ये सबसे गलत चीज़ है, यही आप इसी के चलते आपका रनिंग परफॉर्मेंस नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। तो आपको समझा रहा हूँ कि आपको जब वर्कआउट, अगर आपका टाइमिंग ख़राब जाए कोई बात नहीं, लेकिन आपको वर्कआउट पूरी करना है, ठीक है। ये 3 हो गया। चौथा टिप्स है बॉडी का पोजीशन। बॉडी का पोजीशन हमारा, मैंने एक हाथ के हाथ से रिलेटेड वीडियो बना दिया जिसका हाथ ख़राब चलता है ऐसे वैसे या, ठीक है, पैर से कुछ दिन में बनाने वाला बॉडी का पोजीशन होता है चौथा। बहुत कोई क्या करते हैं इसको टाइट कर लेते हैं, ऐसे दौड़ते हैं या फिर शुरू से ही टो पे दौड़ने लगते हैं। ऐसा नहीं होता भाई, सब कुछ का धीरे धीरे मतलब सबका एक रूल होता है, वो फॉलो करना है। 4 टिप्स हो गया। पांचवा है कि हम लोग वर्कआउट के बाद स्ट्राइड नहीं लगाते और वर्कआउट से पहले भी। स्ट्राइड का मतलब क्या होता है कि अपने पैरों को खोलकर 60 से 70 मीटर तक स्प्रिंट लगाना, ठीक है। सात से सत्तर, सेवेंटी से लेकर एट्टी परसेंट का एफर्ट लगाना, ये नहीं कि हंड्रेड टू हंड्रेड लगा दे, पूरा फुल एफर्ट लगा दिए, ऐसा नहीं करना है। आपको स्ट्राइड नहीं लगाते, स्ट्राइड बहुत ज़रूरी है। पैर उसी से खुलता है, उसी से स्ट्राइड लेंथ बढ़ता है, उसी से इंक्रीज होता है। स्ट्राइड हर दिन आपको लगाना है, ठीक है। ये 5 टिप्स हो गया। छठा टिप्स है सांस लेना का तरीका। बहुत मैंने वीडियो देखा यूट्यूब में, वो बोलते हैं कि मुंह से लो, नाक से छोड़ो, नाक से लो, मुंह से छोड़ो। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा अगर आप मेरा टिप्स फॉलो करना चाहते हो या मेरा करते हो तो मैं बता रहा हूँ दोनों से लो, नाक से भी और मुंह से भी। और जितने भी इंटरनेशनल धावक है, चाहे मोहम्मद फराह, डेविड उड़ीसा, चाहे कोई भी हो, ठीक है, खास करके मैं आर्मी वाला को समझा रहा हूँ, वो ज़्यादा बहक के इधर उधर वीडियो देखते हैं और उनको जो समझ में आता है वो करते हैं। कोई भी वहाँ पर जो भी वीडियो बना रहा है वो कुछ सीखा हुआ लगभग जो समझ में आता है उनको वो बना देते हैं। मैं देख रहा हूँ बहुत सारा गलत वीडियो आ रहा है आज का, और आप उसके चक्कर में फॉलो कर रहे हैं और आपको परफॉर्मेंस धीरे धीरे घटता जा रहा है, ठीक है। तो नाक और मुंह दोनों से सांस लेना, 60-70% नाक से और जो बचा मुंह से।
इसके ऊपर मैं प्रॉपर वीडियो ला दूंगा कुछ दिन में, उसको भी आप देख लेना। छः चीज़ हो गया। सातवां चीज़, हम लोग ड्रिल्स नहीं करते, ठीक है। ड्रिल्स का मतलब हो गया A B C running exercise, ठीक है, जंपिंग एक्सरसाइज, ये सब नहीं करते। वर्कआउट करते हैं, हर दिन रेपिटेशन लगा रहे, हर दिन हर दिन। आप जब तक ड्रिल्स नहीं कीजिएगा आपका बॉडी का पोजीशन सही नहीं होगा, आपका पैर सही नहीं रखाएगा, आपका फ्रीक्वेंसी नहीं बढ़ेगा, आपका स्टाइल लेंथ सही नहीं होगा, ठीक है। तो ड्रिल्स के ऊपर मैं एक दो दिन के अंदर वीडियो डाल दूंगा, ए बी सी प्रॉपर दस बारह एक्सरसाइज ड्रिल्स के, ठीक है। तो सात चीज़ हो गया। आठवां टिप्स क्या है कि आप लोग पेट का एक्सरसाइज नहीं करते, कोर का एक्सरसाइज नहीं करते, ठीक है। आप लोग हर दिन वर्कआउट तो कर लेते हैं, पैर का भी एक्सरसाइज कर लेते हैं, पुशअप्स भी मार लेते हैं, डिप्स भी मार लेते हैं, लेकिन सबसे बड़ा गलती जो आप करते हैं, कोर का एक्सरसाइज नहीं करते हैं। जितना हमारा पेट में मजबूती रहेगा, जितना हमारा पेट में ताकत रहेगा, उतनी ज़्यादा देर तक आप दौड़ पाइएगा और उतनी अच्छा से आपका बॉडी पोजीशन बन पाएगा, ठीक है। आठवां टिप्स हो गया। नौवां टिप्स ये है कि हम लोग वर्कआउट में कंटिन्यूटी नहीं रखते हैं, मतलब कि आप वर्कआउट रोज़ नहीं करते हैं, आपको बस हफ्ते में एक दिन रेस्ट करना है, चाहे आप जो भी जो भी दिन रेस्ट करो, और बाकी हर दिन आपको प्रैक्टिस में आना है, ठीक है। बहुत दिन का कभी कभी शादी हो जाता है घर में, कभी कुछ हो जाता है या फिर कभी कुछ, तो आपको वर्कआउट नहीं छोड़ना है। वर्कआउट एकदम हमको दिमाग में बैठा लेना है कि दो घंटा से तीन घंटा ग्राउंड में देना ही देना है, तब जाकर परफॉर्मेंस इंक्रीज़ होगा। आप चाहे कहीं घूमने भी जा रहे हो, चाहे कुछ भी जा रहे हो, लेकिन आपको दो घंटा वहाँ भी निकालना ही है, प्रैक्टिस करना ही है। सबसे ज़्यादा यही ज़रूरी होता है कंटिन्यूटी। जो लड़का हमेशा वर्कआउट करता है, हमेशा चाहे दिन नहीं छोड़ता है, बस एक दिन संडे को छोड़कर हर दिन वर्कआउट करता है, उसका परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ होगा। ये मैं लिख के देता हूँ, अगर आप डेली वर्कआउट करोगे तो आपका परफॉर्मेंस ज़रूर इंक्रीज़ होगा। और दसवां जो हमारा टिप्स है कि आप वर्कआउट के बाद कूलिंग डाउन और स्ट्रेचिंग नहीं करते हैं। ये सबसे बड़ा गलती है। आप वर्कआउट करने के बाद क्या होता है, हमारे बॉडी में लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है, उसको आप जब तक स्ट्रेचिंग और कूल डाउन नहीं कीजिएगा वो जाएगा नहीं आपका दर्द, और अगले दिन के लिए आपका मसल्स रेडी नहीं होगा, ठीक है। आपका मसल्स फिर अगले दिन दर्द देगा और आप शिकायत कीजिएगा कि सर मुझे जांघ में दर्द है, मेरे पैर में दर्द है, घुटने में दर्द है। तो यही मेन रीज़न होता है। दस यही बेसिक टिप थे, आपको फॉलो करना है। और आपको तो खाना पीना के बारे में पता ही होगा, ठीक है। खाना पीना भी अच्छा लेना है और पानी आपको कम से कम साढ़े तीन लीटर के आसपास ज़रूर पीना है, अढ़ाई से लेकर साढ़े तीन तक पीना ही पीना है, ठीक है। और ठंडा के दिन में थोड़ा कम पी सकते हैं, लेकिन गर्मी का जब दिन आएगा तो आपको बहुत पानी पीना है। तो यही दस टिप्स थे। अगर आप मेरे को फॉलो करते हैं, मेरे को मेरा टिप्स मानते हैं, तो आप ये दस टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और ख़ास करके मैं उन आर्मी वालों को बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल पर बने रहिएगा तो इस चैनल पर बस रियलिटी चलता है, जो जिससे आपका परफॉर्मेंस ज़रूर इंक्रीज़ होगा। यहाँ पर मैं कुछ फेंकता नहीं हूँ कि बीस सेकंड इंक्रीज़ हो जाएगा दस दिन में, पच्चीस दिन में, ऐसा कुछ नहीं करता हूँ। जो सही है, जो सारे इंटरनेशनल धावक करते हैं, जो हम करते हैं, जिससे जो नेचुरल इंक्रीज़ होता है परफॉर्मेंस, वही मैं बताता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट करना ज़रूर भूलिएगा, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, मुझे अच्छा लगता है कि देखने में कौन-कौन से लड़का मुझे देख रहा है और कौन-कौन सा मुझे फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।